Take a look at what happened.
America के राष्ट्रपति चुनाव में अब लगभग 100 दिन ही बचे हैं। इस बीच डोनाल्ड ट्रंप पर हुए जानलेवा हमले ने पूरे चुनाव कैंपेन को नया मुद्दा और नई दिशा दे दी है। ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी ने बाइडेन प्रशासन पर सुरक्षा के मोर्चे पर फेल होने का आरोप लगाया है। साथ ही बाइडेन के चुनाव कैंपेन में उकसावे वाली भाषा का आरोप लगाते हुए इसे ट्रंप पर हुए हमले से जोड़ दिया है। आइए जानते हैं कि इस हमले में ट्रंप की जान कैसे बची, अमेरिका में राजनीतिक हिंसा का इतिहास क्या रहा है और ट्रंप पर हुए हमले का इस चुनाव पर क्या और किस तरह का असर हो सकता है।
Orchestrated by a terrorist.
13 जुलाई को अमेरिका के पेंसिल्वेनिया में शाम करीब 6:15 बजे अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति और अगले चुनाव में फिर से मजबूत उम्मीदवार दिख रहे रिपब्लिकन कैंडिडेट डोनाल्ड ट्रंप एक चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। तभी तड़ातड़ गोलियां चलने लगीं। चारों ओर अफरा तफरी मच गई। यहां वो भयावह नजारा दिखा जिसने न सिर्फ अमेरिका बल्कि पूरी दुनिया को दहला दिया। डोनाल्ड ट्रंप पर गोलियां चलाई गईं। गोली ट्रंप के दाहिने कान में लगी और कान के ऊपरी हिस्से को छेदते हुए पार हो गई। शूटर ने रैली स्थल के बाहर एक ऊंचे स्थान से मंच की ओर कई गोलियां चलाई थीं। इस हमले में एक गोली ट्रंप के पीछे बैठे एक शख्स को लगी, जिसकी मौत हो गई। वहीं इस हमले में एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल है। सीक्रेट सर्विस के एजेंट्स ने तुरंत ट्रंप को घेरकर अपनी निगरानी में ले लिया। वहीं हमलावर को मौके पर ही मार गिराया गया। पूरी दुनिया ने खून से लथपथ ट्रंप के चेहरे की तस्वीर देखी। फायरिंग के ठीक बाद जब ट्रंप को घेरकर सीक्रेट सर्विस के एजेंट ले जा रहे थे, तब खून से लथपथ चेहरे के साथ ट्रंप ने अपना कसा हुआ मुक्का ऊपर उठाकर जनता के बीच लहराया और चुनाव में और मजबूती से लड़ने का अपने समर्थकों को संदेश दिया। ट्रंप भले ही इस हमले में सुरक्षित बच गए, लेकिन FBI ने इस हमले को कत्ल की कोशिश के रूप में ही घोषित किया है। पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप सुरक्षित हैं और हमले के कुछ देर बाद उन्होंने अपने social media platform Truth Social पर इस हमले को लेकर पहली प्रतिक्रिया दी। उन्होंने घटना के बारे में बताया और पेंसिल्वेनिया के बटलर में हुई गोलीबारी पर क्विक रिएक्शन के लिए सीक्रेट सर्विस और सभी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों को धन्यवाद दिया। उन्होंने रैली में मारे गए व्यक्ति और गंभीर रूप से घायल शख्स के परिवार के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की। उन्होंने कहा कि ये अविश्वसनीय है कि ऐसा कृत्य हमारे देश में भी हो सकता है।
ट्रंप पर जैसे ही गोली चली, सुरक्षा बलों ने तुरंत एक्शन लिया और शूटर को मार गिराया। उसकी पहचान थॉमस मैथ्यू क्रुक्स के तौर पर हुई है। 20 साल का थॉमस पेंसिल्वेनिया के बेथल पार्क का रहने वाला था। क्रुक्स ने 2022 में बेथल पार्क हाई स्कूल से ग्रेजुएशन किया था। अमेरिकी वोटर डेटाबेस के अनुसार उसने खुद का रजिस्ट्रेशन रिपब्लिकन वोटर के रूप में कराया हुआ था। रिपब्लिकन पार्टी से ही ट्रंप राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं। उसने ट्रंप पर हमले को अंजाम क्यों दिया, उसका मकसद अभी साफ नहीं हो पाया है। घटनास्थल से एक AR-15 semi automatic rifle बरामद हुई है। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि आखिरी मिलीसेकंड में सिर को घुमाने की वजह से उनकी जान बच गई। रैली में ट्रंप ने स्क्रीन पर इलीगल इमिग्रेशन के आंकड़े देखने के लिए अपना सिर घुमाया था। बस यही वो मौका था जब हमलावर ने गोली चलाई। इधर ट्रंप का सिर दाहिने घूमा और उधर गोली कान को छेदते हुए आगे निकल गई। इसके बाद ट्रंप डक कर गए। उन्होंने 0.05 सेकंड के अंतर पर सिर घुमाया था और वो गोली से महज 2 सेंटीमीटर दूर थे। ट्रंप का कहना है कि जिस चार्ट को वो देख रहे थे उसने उनकी जान बचाई। ट्रंप ने कहा कि अगर मैंने उस चार्ट की ओर इशारा नहीं किया होता और उसे देखने के लिए अपना सिर नहीं घुमाया होता तो गोली मेरे सिर में लगती। डोनाल्ड ट्रंप पर हुए हमले को लेकर इस्कॉन ने भी बड़ा बयान दिया है। इस्कॉन का कहना है कि इस जानलेवा हमले में ट्रंप की जान दैवीय कृपा की वजह से बची है। आइए जानते हैं इस्कॉन के उपाध्यक्ष राधारमण दास ने क्या कहा।
1976 में जब इस्कॉन के भक्तों ने डिसाइड किया कि चलो न्यूयॉर्क में भी हम शुरू करते हैं, तो वहाँ पर 3 रथ बनाने के लिए जगह की आवश्यकता थी। मंदिर का जो जगह था बहुत ही छोटा था, तो शहर के जितने भी गणमान्य लोग, बड़े लोग थे, उनको डिवोटीज लोग अप्रोच कर रहे थे कि आप अपना जगह दीजिए, हम रथ बनाएंगे, लेकिन सबने मना कर दिया। तो फाइनली भक्तों को उन्होंने देखा कि एक रेल यार्ड है, और जब पता चला कि ये डोनाल्ड ट्रंप एक बिजनेसमैन है, यंग, उनका है, तो भक्तों ने उनके ऑफिस में जाकर उनके सेक्रेटरी से मिला। तो जब भक्त उनके ऑफिस में गए तो सेक्रेटरी ने बोला कि अभी तो है नहीं, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि वो जगह देंगे क्योंकि वहाँ पर कुछ ही दिनों में कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाला है। तो भक्तों ने कहा ठीक है, जब वो आएंगे तो आप हमारा लेटर और ये जो जगन्नाथ का महाप्रसाद हम लेके आए आप उनको जरूर दीजिएगा। तो 3 दिन के बाद में सेक्रेटरी ने भक्त को फ़ोन किया और कहा कि अरे आश्चर्य हो गया, मैंने तो सोचा था कि डोनाल्ड ट्रंप मना कर देंगे, लेकिन जब मैंने आपकी चिट्ठी और आपके प्रसाद को दिया तो डोनाल्ड ट्रंप प्रसाद को मुंह में रखते हुए आपके लेटर पढ़े और बोला कि नहीं नहीं, हरे कृष्णा उन लोग को, भक्तों को दे दो जगह, जब तक उनको चाहिए रथ बनाने के लिए दे दो। अगर वो जगह उस समय हमें नहीं मिलता तो शायद 1976 में इस्कॉन न्यूयॉर्क में रथ यात्रा शुरू नहीं कर पाता। तो 1976 में डोनाल्ड ट्रंप ने रथ यात्रा, जगन्नाथ रथ यात्रा को बचा लिया न्यूयॉर्क में।
और 48 वर्ष के बाद जब पूरा विश्व रथ यात्रा का उत्सव मना रहा है, आप देख रहे हैं कि कल भी रथ यात्रा 9 दिन का फेस्टिवल होता है, आज उल्टा रथ है। तो वो उस समय रथ यात्रा के उत्सव के समय जब डोनाल्ड ट्रंप को जरूरत पड़ी तो जगन्नाथ ने रेसिप्रोकेट किया। उन्होंने, डोनाल्ड ट्रंप ने भगवान की रथ यात्रा बचाई थी 48 वर्ष पहले, भगवान ने रेसिप्रोकेट करके उनकी जान को बचा लिया। हम देखते हैं हमारे शास्त्र में कहा गया है, भगवत गीता में कहा गया है, अल्पस्य धर्मस्य त्रायतो भयतो महात, कि अगर थोड़ा सा भी कोई धर्म करता है तो धर्म उसकी रक्षा करता है।
इस हमले के बाद एक तरफ जहां सीक्रेट सर्विस की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो रहे हैं, वहीं अमेरिकी गन कंट्रोल की मांग फिर से तेज हो रही है। जाहिर है, अमेरिका में सियासी हिंसा का लंबा इतिहास रहा है। अब तक 4 अमेरिकी राष्ट्रपतियों की हत्या हो चुकी है, तो वहीं 2 दर्जन से ज्यादा बड़े नेताओं पर जानलेवा हमले हो चुके हैं। अब सवाल उठ रहा है कि क्या इस हमले से नवंबर में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव का रुख बदल जाएगा? क्या अमेरिका में ट्रंप के पक्ष में नई लहर चल पड़ेगी? वैसे भी अब तक के चुनाव प्रचार में ट्रंप अपने प्रतिद्वंदी बाइडेन से आगे ही दिख रहे थे। आखिर इस हमले की तस्वीरों से अमेरिकी जनमानस और वोटर्स के मन पर क्या असर हो सकता है, आइए जानते हैं। ट्रंप पर हुए इस जानलेवा हमले की हर राजनीतिक दल और नेता ने आलोचना की है और सुरक्षा पुख्ता करने की मांग भी की है। राष्ट्रपति बाइडेन, पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा समेत तमाम दलों के नेताओं ने हमले की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि अमेरिकी समाज या पॉलिटिक्स में हिंसा की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। विपक्षी दल यानी ट्रंप की पार्टी ने सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं। ट्रंप के समर्थक माने जाने वाले अरबपति बिजनेसमैन एलॉन मस्क ने सीक्रेट सर्विस की सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े करते हुए एजेंसी चीफ के इस्तीफे की मांग की है। नवंबर में होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में अब बस 100 दिन का ही समय बचा है। ऐसे में ट्रंप पर हुए इस जानलेवा हमले का चुनाव पर क्या असर होगा, इसे लेकर चर्चा शुरू हो गई है। अब ये मुद्दा पूरे चुनाव कैंपेन को नई दिशा दे सकता है। बाइडेन की उम्मीदवारी को लेकर घिरे डेमोक्रेट्स प्रशासन के ऊपर ये हमला सवालों को और तीखा कर सकता है। विपक्षी नेताओं ने सवाल उठाया है कि जब इतना अहम नेता अमेरिका में सुरक्षित नहीं है तो फिर कौन सुरक्षित है। हमले के तुरंत बाद खून से लथपथ चेहरे वाली ट्रंप की तस्वीर को बेटे एरिक ट्रंप ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और लिखा, This is the fighter America needs. इस हमले का असर बाइडेन पक्ष के चुनाव प्रचार पर भी दिखने लगा है। हमले के बाद ट्रंप पर हमले वाले सारे टीवी कैंपेन ऐड हटा दिए गए ताकि इस हमले से जनता में सहानुभूति पैदा न हो। Barack Obama, George W Bush, Bill Clinton और जिमी कार्टर जैसे नेताओं ने एक सुर में ट्रंप पर हुए हमले की निंदा की, लेकिन विपक्ष के कई नेताओं ने इस हिंसा के लिए बाइडेन को सीधे निशाने पर लिया। सीनेटर जेडी वांस ने आरोप लगाया कि बाइडेन की सभाओं में उकसावे की वजह से ट्रंप पर इस हमले को अंजाम दिया गया।
इस मामले से ट्रंप पक्ष को प्रचार अभियान में लचर सुरक्षा को लेकर बाइडेन को घेरने का मौका मिल गया है। चुनाव नजदीक है, ऐसे में अब सबकी निगाहें आगे के चुनाव कैंपेन पर टिकी रहेंगी। अमेरिका में अगर सियासत और हिंसा के कनेक्शन का इतिहास देखें तो एक लंबा काला अध्याय दिखता है। कांग्रेशनल रिसर्च सर्विस की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका में राष्ट्रपतियों, निर्वाचित राष्ट्रपतियों और उम्मीदवारों के खिलाफ अलग अलग मौकों पर 15 बार हमले किए गए। 4 जुलाई 1776 को ब्रिटिश उपनिवेश से आजाद हुए संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के अब तक के 248 साल के इतिहास में 4 राष्ट्रपतियों की पद पर रहते हत्या कर दी गई, जबकि 2 दर्जन से अधिक बड़े नेताओं या पूर्व राष्ट्रपतियों पर जानलेवा हमले हुए। इसमें कई दास प्रथा को खत्म करने या अश्वेत लोगों के खिलाफ भेदभाव को खत्म करने का पक्ष लेने वाले नेता थे, जो दक्षिणपंथी संगठनों का निशाना बने। लेकिन ट्रंप तो खुद दक्षिणपंथ समर्थक हैं, ऐसे में उन पर हमले के पीछे किसी संगठन का हाथ है या ये लोन वुल्फ अटैक का मामला है, ये जांच के बाद ही पता चल पाएगा। आपको ये स्टोरी कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसी ही स्टोरीज और अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें aajtak AI।